गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope कि अच्छे से होंगे। स्वागत है आप सब लोगों का आपके अपने ही घर neha'screativity के। और बस अभी ये है हमारी पुणे की पहली मॉर्निंग आफ्टर 2 मंथ्स। और वापस मेरा प्लेस मॉर्निंग वॉक के लिए ना मैं अपने टेरिस पे ही आई हूँ, क्योंकि मुझे यहीं पे कंफर्टेबल फील होता है, मुझे अच्छा लगता है यहाँ पे वॉक करना। और बहुत जल्दी मैं आ गई थी क्योंकि मेरी जो अभी मैं बहुत जल्दी उठने लगी हूँ कोलकाता जाने के बाद ना। पहले उठ जाती थी यहाँ पे 6 बजे और वहाँ पे जाने के बाद तो मैं 5 o'clock ही उठ जाती हूँ। तो आँख ठीक समय पे वैसे ही ओपन हो गई थी और लेटी हुई थी ऐसे, क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा अंधेरा था, वहाँ पे तो रोशनी हो जाती थी तो मैं वॉक करना शुरू कर देती थी। फिर यहाँ पे जैसे हल्का हल्का सा मुझे लगा उजाला तो मैं पापा जी से पूछ के आ गई कि अभी सेफ़ है ना। तो बस वॉक करके और मैं आई हूँ नीचे और अपना मैंने ज़ीरा और हल्दी वाला पानी बनाया है और अपनी बालकनी में बैठूंगी अपनी बागवानी के साथ, जिनकी केयर सौरभ ने बहुत अच्छे से की है और सारे पौधे एकदम हरे भरे हैं, मज़ेदार हैं। तो बस यहाँ पे बैठ के मैं अपना जो मॉर्निंग ड्रिंक है ना वो इंजॉय करूँगी और फिर बाकी के काम में लगेंगे, क्योंकि आज दुर्गा नवमी है ना, तो हमारे यहाँ पे नवमी पे कढ़ाई होती है, तो उसी की ही सब तैयारी वगैरह करेंगे अभी हम लोग। सो मैं शावर लेके आ गई हूँ और मैं अभी यहाँ पे बनाना शुरू करूँगी हलवा। और मम्मी ने छोले वगैरह सब बनने के लिए रख दिए हैं, तो हलवा मैं बनाती हूँ, तो इसलिए हलवे की ज़िम्मेदारी मेरी है, क्योंकि मम्मी बाकी और सब तैयारी कर लेती हैं। और बस यहाँ पे मैंने देसी घी ऐड किया है और इसमें मैं ऐड करूँगी सूजी और बादाम। यहाँ पे मैं क्रश कर रही हूँ मोटर एंड पेसल में। तो जितना मेरा घी है उतना ही मैं सूजी लेती हूँ और अपनी बिल्कुल मम्मी का स्टाइल वाला हलवा बनाती हूँ, क्योंकि मैं जब भी कोलकाता में बोलती थी ना कि मम्मी के हाथ का हलवा खा रही हूँ, मम्मी एक्सपर्ट हैं, तो मुझे मतलब इंस्टाग्राम पे भी और कमेंट बॉक्स में भी आ ही जाते थे कमेंट कि हलवे की रेसिपी आप ज़रूर शेयर कीजिए। हालांकि मैं बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ, फिर भी नए नए लोग जुड़ते रहते हैं, तो इसीलिए बार बार एक्सप्लेन करना ही पड़ता है। तो बस यहाँ पे जो ख़ास बात है वो यही है कि बराबर का घी, बराबर की सूजी, और इसको जितना पेशेंसली आप भूनेंगे ना, बेसिकली मैं एकदम लो फ्लेम पे इसको भूनती हूँ, आँच मतलब थोड़ा सा भी तेज़ नहीं होती है, क्योंकि उसमें तभी टेस्ट भरता है। और जितना आप खाने को लो फ्लेम पर कुक करेंगे, प्यार से कुक करेंगे ना, खाने का जो मज़ा है ना वो मतलब दुगना हो जाएगा। तो बस वही मैं कर रही हूँ और अच्छे से इसको भूनूंगी। साथ ही मैंने पानी रख दिया है। तो हलवा मेरा 1 कटोरी है तो मैं 4 गुना पानी रखूँगी और इसमें 1 कटोरी में डालूँगी शुगर और इसमें थोड़ा सा मैं इलायची पाउडर ऐड करूँगी, उससे अच्छा फ्लेवर आ जाता है। और बस यहाँ पे सास बहू मिलके कर रही हैं कुकिंग आफ्टर लॉन्ग टाइम। तो बस मम्मी मुझे सोसाइटी की कहानियाँ सुना रही हैं, क्या क्या इस बीच में हुआ है, क्योंकि मम्मी भी बहुत ज़्यादा टॉकेटिव हैं। तो बस इधर उधर की जो कहानियाँ हैं वो सब चल रही हैं। और ये है मसाला जो छोले का है, मम्मी ने तैयार किया है। तो आज का जो मेनू है उसमें छोले बनने वाले हैं, सूखे आलू, पूरियाँ और हलवा जो माता का प्रसाद होता है वो बेसिकली बनेगा। सूजी और आलमंड्स दोनों ही बहुत अच्छे से भुन गए हैं, कलर लाल हो गया है। यहाँ पे मैंने अपना शुगर वाला पानी ऐड कर दिया है और बस इसको अभी अच्छे से पकाना है। और हमारा जो हलवा है वो रेडी है और उसको गार्निश करेंगे हम नारियल से, क्योंकि नारियल के बिना हलवा अच्छा नहीं लगता है। तो बस ये देखिए, और इसको बस मैं इसी पॉइंट पे उतार दूंगी क्योंकि हलवा ना रख के भी गाढ़ा होता है। और अगर आप, मैं तो डेसिकेटेड कोकोनट ऐड कर रही हूँ, अगर आपके पास कसा हुआ गोला है ना वो आप ऐड करिएगा, उससे और भी अच्छा टेस्ट आता है। तो बस यहाँ पे आलू भी फ्राई कर रही थी। आलू फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैंने ऑयल ऐड किया है, हींग ऐड कर दिया है, क्योंकि हींग बहुत अच्छा टेस्ट देता है। और हम लोगों को आदत ही है बचपन से हींग खाने की ना, नॉर्थ इंडियंस के फूड में हींग रहता ही रहता है। और यहाँ पे ज़ीरा ऐड कर दिया है, बेसिक मसाले ऐड करूँगी क्योंकि बिना अनियन गार्लिक का फूड बनता है आज। और ये बिना अनियन गार्लिक का फूड ही बहुत टेस्टी लगता है। पिछले 10 डेज से हम लोग मतलब अनियन गार्लिक नहीं खा रहे हैं। और बस यहाँ पे मैं अपने आलू ऐड कर दूँगी। इसमें मैंने गरम मसाला ऐड किया है, थोड़ा सा इसमें चाट मसाला ऐड करूँगी, थोड़ा सा सोल्ट ऐड करूँगी और गरम मसाला ऐड करूँगी और इनको बहुत अच्छे से फ्राई करूँगी। और हमारे जो सूखे आलू हैं वो पूरी के साथ खाने के लिए परफेक्ट हैं। तो बेसिकली सूखे आलू और पूरी का जो कॉम्बिनेशन है ना, वो साथ में चाय, परफेक्ट ब्रेकफास्ट है। मेरा तो वन ऑफ फेवरेट है। तो कोलकाता में मतलब बेसिकली हम सभी लोगों का ये फेवरेट ब्रेकफास्ट है। तो मतलब 15 दिन में एक बार तो बन ही जाता था। तो ये है। तो बस यहाँ पे मैं अभी पूरी बेलनी शुरू करूँगी क्योंकि अठावड़ी निकलती है हमारे यहाँ पे, वो पूरियाँ मिन से जाती हैं। तो मम्मी और मैं वही तैयार करेंगे, उसके बाद हम करेंगे पूजा। और आज ना बेसिकली हम कन्याओं का जो खाना है वो सबके घर पे ही दे के आएंगे, क्योंकि सबकी ऑनलाइन क्लास है तो कोई घर पे आ नहीं सकता था। बस मेरी फ्रेंड है जो अपनी दोनों बेटियों को लेके आएगी, वो भी क्लास के बाद ही आएगी क्योंकि मॉर्निंग में उनका भी आना पॉसिबल नहीं था। तो बस अभी हम लोग खाना बना के सबसे पहले सोसाइटी में जो भी हमारे मतलब कन्याएं हैं उनको हम खाना पहुंचा के आएंगे, उसके बाद फिर हम लोग भी ब्रेकफास्ट करेंगे।
तो तीनों की न्यूज़, एक मुंबई, उससे फिर नेक्स्ट दिन न्यूज़ आई कि मुंबई एयरपोर्ट पे इतनी ज़्यादा भीड़ बढ़ गई कि सिक्योरिटी चेक्स पे कि लोगों की फ्लाइट छूट गई।
तुम्हारी बारिश हुई खूब।
अब पता नहीं क्या था कि फ्लाइट छूट गई। तो मैं एक हफ्ते से बस यही बताती थी वहाँ पे कि अब ये हो रहा है, ये भी हो रहा, पुणे में हो गया। फिर अगले दिन पुणे में किसी ने रूमर फैला दी, एक आदमी ने, कि फ्लाइट में कुछ अनयूजुअल होने वाला है, झूठी खबर फैला दी उसने, क्योंकि उसकी जो वाइफ थी उसने अपनी वाइफ के लिए बोला था कि टिकट चाहिए प्रिंट आउट, तो उन्होंने दी नहीं होगी फ्लाइट वालों ने, जो भी होगा, तो उसने झूठी रूमर फैला दी। तो जो फ्लाइट सुबह को जाना, सुबह से भी हम लोग ना पूरा जो kanya pujan वाला काम है, ब्रेकफास्ट का काम है, वो सब निपटा के आ रहे हैं। मम्मी भी यहाँ पे लेटी हैं, देख लो मम्मी को। मम्मी हेलो बोल दो, 2 महीने बाद सबको।
हेलो।
<laughs> 2 महीने बाद फिर से मिल लो मम्मी से, यहाँ वाली मम्मी से।
हेलो।
तो मैं कल आप लोगों से बात नहीं कर पाई क्योंकि कल मैंने आपको बताया ना कि कोलकाता एयरपोर्ट पे इतना ज़्यादा रश हो गया। जब मैंने एयरपोर्ट पे मतलब मैं उतरी तो मेरे से आगे 100-150 लोग थे। मुझे बहुत टेंशन हो गया क्योंकि पिछले एक हफ्ते से ना यही न्यूज़ रिफ्लेक्ट हो रही थी कि पुणे एयरपोर्ट पे ये हो गया, मुंबई एयरपोर्ट पे ये हो गया, कोलकाता एयरपोर्ट पे हो गया। तो मैं बहुत ज़्यादा टेंस्ड हो गई और इमोशनल तो मैं थी ऑब्वियसली बात है। 2 मंथ्स बाद मैं मतलब रह के आ रही थी। और मैंने आपको बताया ना कि पहले मतलब आफ्टर मैरिज ये 2 महीने का लॉन्ग पीरियड था। तो सब लोग यहीं पे बैठे हैं। सौरभ आ गए 2 महीने बाद, बोल दो भाई सौरभ हेलो हेलो सबको।
हेलो।
2 महीने बाद कैसे?
2 महीने बाद।
2.25 महीने, पूरे 2.25 महीने।
हाँ
7 तारीख को गई थी यहाँ से, 7 से कल 14, आज 14 है, पूरे 2.25 महीने।
हाँ हाँ, 2.25 महीने बाद। तो अभी सब सामान, तो फिर वही मैंने कल भी बहुत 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 ज़्यादा थक गई थी क्योंकि क्या था पिछले 2 दिन से तो एंग्जाइटी शुरू हो गई, जाना है तो मुझे वैसे ही नींद नहीं आ रही थी।
ये है।
ऊपर से वहाँ पे वो जो 4:30 4:45 बजे सूरज उग जाता है ना, उससे आँख खुल जाती है। फिर यहाँ पे आई तो मतलब फ़्लाइट मेरी एकदम बढ़िया रही। वो तो ऐसा था कि जैसे वो प्लेन को ही उसने एक्सप्रेस बना दिया, टाइम से पहले ही लैंड कर दिया, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा इंट्यूशन हो रहा था कि कहीं ऐसा ना हो कि मतलब फ़्लाइट में कुछ डिले हो जाए। बट टाइमली मैं मतलब घर पे पहुंच गई थी, लेकिन बहुत ज़्यादा टायर्ड फील हो रहा था मेरे को। तो आज फिर नवमी की पूजा, हालांकि अभी मैं बहुत ज़्यादा, अभी मुझे अच्छा फील नहीं हो रहा, थकान हो रही है। तो मम्मी यहाँ पे वही बोल रही थी कि वही थोड़ा कल टेंशन भी हो गई और ये भी कल रात में नींद नहीं हुई क्योंकि 2 महीने बाद अब नई नई जगह हो गई ये भी। तो वही सब, और आपको दिखाती हूँ रूम का हालत क्या है। ये सब बैग वैग सब अनपैक करने हैं। थोड़ा सा कल किया था क्योंकि स्वीट्स वगैरह निकालनी थी ना, सौरभ को कोलकाता स्पेशल स्वीट्स खानी थी। कैसे बचा बचा के लेके आई मुझे पता है, क्योंकि ख़राब हो जाती है ना, छेना की होती हैं। ये सब करना है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों से भी अभी बात कर लेती हूँ क्योंकि welcome to Pune.
और अब यहाँ के व्लॉग्स आपको मिलेंगे।
Papa jump. Jump.
तो बस थोड़ा कुछ ये सब करना है। अभी मैं करूँगी रेस्ट, क्योंकि मेरे अभी बस के कुछ नहीं है करने का, क्योंकि वैसे भी एक तो मन नहीं लग रहा मेरा, और मन वैसे ही सैड सैड है, क्योंकि रूटीन में आने में शायद मुझे एक हफ्ता लग ही जाएगा।
Papa jump. Go.
क्योंकि मुझे तो, मैं सौरभ को बोल रही हूँ कि मेरा दिमाग इतना पजल था कल, मैं सौरभ को आगे बोल रही हूँ कि मेरा जो टावल था वो कौन से कलर का था, <laughs> मैं यही भूल गई।
Go. Pa.
तो एकदम नया नया सा वो लग रहा है।
Pa. Vespa.
तो ये है। तो चलिए फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ।
Master truck.
और यहाँ पे लोग सब बैठे हैं, बातें बातें कर रहे हैं। हीरो कुर्ता बहुत नाइस लग रहा है गुड्डू का, हैं? कोलकाता स्पेशल है। आए हाय मेरी पिल्लो रानी। दिमाग को शांत करना पड़ेगा कि ना ना यो नहीं लेना, बस यो नहीं लेना, ये नहीं लेना।
क्या ले क्या ले।
साड़ी वाड़ी खरीदी क्या वहाँ से? नहीं साड़ी
हाँ साड़ी नहीं है ना।
ये तो कह रही थी मैं तो भूल गई नहीं आपको कहना।
मैं नेहा को बोल रही साड़ी ले आना।
देखो तू और
अभी मम्मी के ऊपर है, मम्मी की दिखाती हूँ, जो मम्मी के लिए लेके आई ना वो दिखाती हूँ। मम्मी के लिए मतलब मम्मी ने भेजी ना उधर से, तो वही उनका सैंपल नहीं
और जो बॉर्डर रहता है ना, बॉर्डर प्लेन साड़ी।
सो बस मम्मी के साथ ऐसे बातें वगैरह किया। और लंच में आज हम लोगों ने बहुत ही लाइट खाया, क्योंकि लेट ब्रेकफास्ट हुआ था ना। और यहाँ पे मुझे वीडियो एडिट करनी थी किसी भी <laughs> हालत में, क्योंकि 2-3 दिन से वीडियो पेंडिंग थी और फिर वो ओल्ड वीडियो हो जाती हैं, फिर ऐसे ही था। सोचा कि ये काम करके ख़त्म करती हूँ। फिर मेरी फ्रेंड भी आ गई अपनी बेटियों को लेके, बस हमने मतलब वही kanya pujan किया और फ्रेंड्स आ गई तो अच्छा लगा, क्योंकि बहुत बोर सा फील हो रहा था ना। बस उनके साथ फिर बातें वगैरह की, उनको मैंने कोलकाता स्वीट्स खिलाई, तो मैंने बोला ही था कि तुम लोग आ जाना तो मैं मतलब कोलकाता स्वीट्स खिलाऊंगी। और बस ऐसे हम लोगों की बातें वगैरह हुई और वो लोग पूछ रहे थे शॉपिंग क्या क्या किया ये सब, तो मैं उन्हीं को बता रही थी कि क्या लिया, उनको साड़ी वगैरह दिखाया कुछ, तो यही था। और शाम में बस फिर मैंने अपना बैग वगैरह अनपैक किया, क्योंकि बैग ना मतलब कल थोड़ा सा अनपैक किया था, फिर आज किया, क्योंकि वो करना ज़रूरी था। कपड़े मैं सब वॉश करके आयन करके मतलब वहाँ से मम्मी ने करा के दिया था, क्योंकि यहाँ पे फिर वो वहाँ घर से ही आ रही थी, किसी होटल वगैरह से आओ तो फिर ये है कि घर पे वॉश करना वगैरह है। वहाँ से फिर मम्मी ने बोला कि यहीं पे सब करके लेके जा, क्योंकि वहाँ पे जाके बस लगाना ही रह जाएगा, क्योंकि फिर एक्स्ट्रा काम नहीं बढ़ता ना, यही सब। फिर अन्वित का भी जो वार्डरोब वगैरह है वो थोड़ा ठीक किया, थोड़े से कपड़े उसके डिस्कार्ड किए। और फिर इवनिंग में थोड़ा मन ऐसे ही हो रहा था, मैंने जैसे कि आपको बताया, फिर सौरभ को बोला कि थोड़ा लॉन्ग ड्राइव के लिए चलते हैं। सौरभ ने अपना ऑफिस का काम जल्दी ख़त्म किया, हम लॉन्ग ड्राइव के लिए गए। बीच में मन हो गया कि आइसक्रीम खाते हैं, तो हम बास्किन रॉबिन चले गए, वहाँ पे हम लोगों ने आइसक्रीम खाया, मम्मी पापा के घर ले आए। और यही था मेरा आज का रूटीन। I hope कि आपको अच्छा लगा होगा मेरा एक छोटा सा सिंपल सा व्लॉग। तो चलिए, अगर आप कोई थोड़ा सा भी पसंद आया ना तो उसको लाइक किए बिना जाना नहीं। और आप लोग अगर मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करते वहाँ पे फॉलो करिएगा, क्योंकि वहाँ पे मैं अपने डेली अपडेट्स डालते रहती हूँ। तो चलिए जल्दी ही मिलेंगे एक न्यू व्लॉग के साथ, तब तक आप रखिएगा अपना बहुत सारा ख्याल। Bye bye, take care, bye bye.